देखो भाई ऐसा है कि हम बोल नहीं पा रहे हैं हमारी आवाज बैट गई है रिंग को नाम सुनके आपने फ्लावर समझा था भाई फायर निकला है उनकी इनिम देखकर हमारा गला फड़ गया चिल्ला चिल्ला की टेक मरड बवा जूट बोल रहा है जो चीज फटा है वो गल अरे रोनक भाई कीवी छोड़ो यार पहले रिंकू सिंग की बात करने दो मतलब माइंड इकल्स टू ब्लो हो गया है अगर आप लोगों ने अभी तक ये मैश नहीं देखा तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ पहले शुरू होने से कि आज से ये जो अकाउंट है ना ये रिंकू सिंग फैन अकाउंट के नाम से अफिशल ही जाना जाए गा टूर्नमेंट शुरू होने से पहले ही हम लोगों ने आपको बता दिया थे कि ये टूर्नमेंट रिंकू सिंग का ब्रेक्थ्रू टूर्नमेंट होगा लेकिन अब भी जो हो गया ना भाई उसने पाना मुश्किल ही नामुमकिन है अगर कोई डाउट है तो जाकर मैच की हाइलाइट्स देख लो लेकिन एक और चीज ज़रूर देखना डिस्क्रिप्शन में कीवी आपका लिंक है उस पे क्लिक करके डाउनलोड करो इस T20 लीग के मैच के बाद फ्री कुईज खेल के हजारो जीतो ग्यारा तारीक को पहले कोई जम खेलने वाले उससे पहले एप डाउनलोड कर लो तुरंट से पहले और रेडी हो जाओ याद रखना मैच खतम तो कीवी चालू फिलाल हम जो है मैच पर वापस आते हैं और आपको शुरू से बताते हैं मैच शुरू होने से पहले ही जिना गुजरात फैंस के पास एक बुरी खबर आ गई थी खबर थी कि कप्तान हर्दिक पांड़ा इस मैच से बाहर हैं और उनकी जगा कप्तानी करेंगे राशिद खान राशिद भाई वे एक दम क्रांती वीर बन कर आये तौस जीत कर पहले बरले बाजी करने वाली गुजरात की तरफ से थे शुबमनगिल जो एक वक्त पर कोलकाता की तरफ से खेला करते थे कोलकाता की तरफ से रहमान उल्ला गुर्बास जो इससे पहले गुजरात के लिए खेला करते थे और कोलकाता की तरफ से वापसी कर रहे थे लौकी फर्यूसन जो की एक वक्त पर क कोलकाता की तरफ से खेलते थे उसके बाद पिछले साल गुजरात गए और अब की बार वापस से घर वापसी करके कोलकाता आ गए। पिछले मैच में गेनबाजो को पेल रहे लौड जार्दुल ठाकूर अब की बार खुद पेले गए। अखरी ओर फेक रहे शार्दुल को विजय शंकर ने लगातार तीन चक्के लगाये और देखते ही देखते गुजरात जो की 170-80 मैक्सिमम बनाते दिख रही थी 20 ओवर के बाद 204 तक पहुँच गई। टार्गेट अच्छा खासा बड़ा था। उपर से कोलकाता की शुरुआत भी अच्छी नहीं रहे। वो भी 8 गेंदों में छहरन बना कर आउट हो गए। ऐसे में कोलकाता ने खेला मास्टर स्ट्रोक। उन्होंने सुयाश शर्मा को सब्स्टिटूट करके वेंकटेश एयर को इंपक्ट प्लेयर बनाया। कोलकाता वाले इस इंपक्ट प्लेयर रूल का सबसे वड़िया इस्तमाल कर रहे हैं। पिछले मैच में शुयाश शर्मा इंपक्ट प्लेयर बनकर 3 विगेट ले गए थे और आज के मैच में वेंकटेश एयर ने क्या चलवा भी खेरा है वाईसा। 26 गेंदों में हाफ जिस भी गेंद पर वेंकटेश बल्ला लगा रहे थे मिडल कर रहे थे। यानि ऐसा समझ लीजे जो छूलिया वो सोना। नितीश राना के साथ मिलकर वेंकटेश एयर ने सेंचरी पार्टनर्शिप कर डाली। कोलकाता के लिए सब कुछ वड़िया जा रहा था। वेंकटे आंद्रे रसल के लिए रोक कर रखा था। दोनों का आमना सामना हुआ सत्रवें ओवर में जब कोलकाता को जीत के लिए 24 गेंद में 50 रन की जरूरत थी। अगली तीन गेंदे सुनिये। आंद्रे रसल विकेट की पीछे पकड़े गए। अगली गेंद पर सुनिल नारायन डीप मिडविकेट पर कैंच दे बैठे और फिर लॉड शार्दलू ठाकुर को LBW करके T20 में अपनी चौतिक हैट्रिक पूरी करी राशिद खान में। उसके बाद रही सही कसर मोहमद शामी ने निकाल दी थी। आखरी ओर में जीतने के लिए 29 रन चाहिए थे। शारुक बाई एक हपते के लिए मननत खाली करो रिंकु भाई का सिंग असल लगवाँ वहाँ पर पूरे अलीगड का नाम रोशन कर दिया रिंकु सिंग ने इस मुद्धे पर हम और भी जादा वीडियो बनाएंगे फिलहाल मैं निकलता हूं यहां से जा रहा हूं वापस से कीवी यहां फ्री में कुईज खेलो कैश जीतो 11 तारीक को होगा पहला कुईज तब तक कीवी आप डाउनलोग करो गुरू डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और हाँ चैनल सब्सक्राइब कल मिलते हैं